आज मैं तरोई के बिल्कुल नए रेस्पी लेके आए हाँ इम काका चीज लगी है लागे बता हाँ सबसे पहली मैं गरम पानी करे हाँ अब कराहिल गर्म करके इम तेल डाल बो एक बड़ा चम्माच तेल गरम हो जहीता हम में जीरा ला डाल बो इम खड़ी मीर्च डाल ले बो लाल वाला लसून डाला था नारदस कली एक बड़े प्याज जो लो काटके रखे रहे नों डाल बो हम अब बेला चला ले बो कल्षी से चला के बढ़िया थोड़ा मुलायम होन दे बो इल्भून ले बो अब हमें जो डाल भीगाय रहे नो डाल डाल के इल्चला बो हमें अरहर के दाल ले रहां अब कोई दाल ले सकत हो अब इम कटे हुए टमाटला डाल ले बो मैं चार टमाटल ले हां नमक डाल ले थां स्वाद अनुसार हल्दी पौडर आधा चम्माच अब इल्चला बढ़िया से मीक्स कर ले थां आचला हम मीडियम मा रग वो ताकि हमार सबजी चिपकाई माच अब इल्चला बढ़िया से इसने चलात हुए भूझ ले बो अच्छा से भूझा जाही तैब हम जो तरोई ला काट और शिल के रखे रहे हैं इल्चला बढ़िया बो हम पहले छिले हैं फिर काट के रखे हैं एक किलो तरोई अब इहुल हम मीक्स कर ले थां बढ़िया से हम अच्छा से इल्चे लात रहे हो ताकि नीचे से हमार सब्जी चिपका है नहीं अब हम इला इसने खोखो के पकन देबो बस थोड़ा समय समय हम हिलाद जावेला और पकने देबो हम चापो तो आँच्छा थोड़ा बढ़ा सा कर थां आप मैंन के इन सारे जब चीपका की नहीं बढ़ावे अगर चीपकत रही तो आँच्छा कमी रखा मेडिया में मां अभी मैं थोड़ा आँच्छा बढ़ाक रखे हैं हम इस सब्जी लेक किनारे मां कर ले पूँ फिर सुखे के बाद इला हम पूरा सब्जी लेक सान मिक्स कर देवे हैं और बढ़िया सफीर से पका ले बो अब आँच्छा हम नेडिया में ही रख बो काबर हमार सब्जी अब सूख चुके है जलेक चंस ज्यादा रियकर करन आँच कम ही कर देना है और थोड़ा हम इला घिला थन फिर एला कुछ मिनिट तक धक के पकाबो मैं धक दे हां अब धकन निकाल के देख ले थन की कैसना है सब्जी संगवारी हो आप पन हमर वीडियो ला लाइक सेयर जरूर कर हा आओ कैसना लागी चुला कमेंट में हमला जरूर बता अब हमर सब्जी है अगभग बन चुके है हम थोड़ा से अच्छा तरह से लाओर हिला ले थन थोड़की इंध्राक लेबो और फिर धकल हम निकाल के आप मला दिखा थन यह हमर सब्जी बन चुके है अब उतारे करे बिल्कुल तयार है सब्जी लांस से उतार दे हैं और कत्ता बढ़ी हमर सब्जी बन के तयार हो ह आज के लिए बस इतना ही फिर नए वीडियो के साथ आजे रभू धनियावाद